ओम शांति। जुलाई मास के Patrapushp का आज हम तीसरा क्लास सुनेंगे और ये क्लास है आदरणीय प्रकाशमणि दादी जी का। ये है 1998 की क्लास और दादी जी के क्लास का टॉपिक है कर्मों की गहन गति को जान, श्रेष्ठ कर्म करो, कदम कदम श्रीमत की मर्यादाओं पर चलो। कर्मों की गहन गति को जान, श्रेष्ठ कर्म करो, कदम कदम श्रीमत की मर्यादाओं पर चलो। दादी जी ने इसमें सुनाया, प्यारा बाबा रोज हमें भिन्न भिन्न मधुर महावाक्यों से इशारा करता है। बच्चे निरंतर याद में रहो। ये रोज की मुरली का मंत्र है और भी भिन्न भिन्न पॉइंट्स से बाबा हमें शिक्षाएं देता। जैसे कि बाबा कहते, तुम बच्चे एक ब्रह्मा बाप के कदम के पीछे कदम रखते हुए चलो। तो ये बातें सुनते सूक्ष्म अंदर जाकर सभी अपने आप को चेक करो कि मैं कितना बाप के ऊपर बलिहार हूँ। क्या चेक करना है? बाबा ने कहा है ना कि ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम रखते चलो, तो अपनी सूक्ष्म गहराई से चेक करो कि मैं बाप के ऊपर कितना बलिहार हुआ हूँ। बाबा ने हमें गुह्य से गुह्य ज्ञान देकर गुह्य ते गुह्य राज सुनाए हैं। कर्मों की गति अति गहन है। हमारे कर्मों को देख दूसरे भी हमारे कर्मों से प्रभावित होते हैं, क्योंकि बाबा ने हमें कहनी नहीं सिखलाई, करनी सिखलाई है। कहना नहीं है लेकिन करना है। तो अमृत वेले से लेकर रात तक ये अटेंशन रहता है कि हमारा कर्म कितना श्रेष्ठ है। एक कर्म है जो हम प्यारे बाबा की याद से विकर्म विनाश करते हैं अथवा अकर्मी बनते हैं। दूसरा कर्म है जिससे कर्म की लेन देन हो सकती है। एक कर्म अकर्म बनता, दूसरा कर्म से कर्म बनता और तीसरा कर्म से विकर्म बनता। तो बाबा हमें अभी श्रेष्ठ कर्म सिखलाकर बाबा की याद से विकर्मों को विनाश करने की युक्ति बता रहे हैं। तो इसीलिए विकर्म विनाश करते करते हम अकर्मी अर्थात सतयुग त्रेता में जाने के लायक बन जाएंगे। हम सभी दुनिया के लिए लाइट हाउस हैं अथवा सर्च लाइट देने के निमित्त हैं। सर्च लाइट के बीच अगर कोई डिफेक्ट हो जाए तो सामने आने वाला जो शिप है उसे सही रास्ता नहीं मिलेगा।
हमारी मनसा के सूक्ष्म संकल्प ऐसे हों जो चारों तरफ हमारे वाइब्रेशन फैले और दूसरों को प्रेरणा मिले, आकर्षण हो, साक्षात्कार हो। हम सभी ऐसे एग्जाम्पल रहें, खुद को ऐसा समझें कि जो मैं कर्म करूंगा मुझे देख हर एक करेगा। स्वयं को ऐसा एग्जाम्पल समझना है कि जो कर्म मैं करूंगा मुझे देख हर एक करेगा, तो इसके लिए हर एक जवाबदार है। जैसा मैं कर्म करूंगा मुझे देख सब करेंगे। ये सूक्ष्म की जवाबदारी हम सब के ऊपर है। हम जिस तरह भी अपनी स्थितियां रखेंगे ऐसी स्थिति का वाइब्रेशन फैलेगा। जैसी हमारी स्थिति होगी चारों ओर वही वाइब्रेशन फैलेगा। हम सबके हर संकल्प, हर कर्म में, हर वक्त बेहद ईश्वरीय परिवार की जिम्मेवारी है सूक्ष्म वाइब्रेशन से शक्ति देने की। हमारी जिम्मेवारी क्या है? सूक्ष्म वाइब्रेशन से शक्ति देने की। तो हमारे कर्मों की गति बड़ी गहन है। प्यारे बाबा ने जो हमें श्रीमत दी है उसी श्रीमत पर हमें कदम बाई कदम चलना है। श्रीमत में बाबा ने कहा है कि तुम्हें श्रीमत है, मर्यादा पुरुषोत्तम रहो। जितना हम मर्यादा पुरुषोत्तम बनेंगे उतना हमें देख दूसरे भी मर्यादा में रहेंगे। इसलिए जैसे हमें मर्यादा में श्रीमत मिलती कि अमृत वेले उठकर बाबा की याद में रहना है, ये हम हर एक की जिम्मेवारी है। पहले तो ये समझना कि जितना हम मर्यादा पुरुषोत्तम रहेंगे बाकी भी हमें देखकर मर्यादा पुरुषोत्तम बनेंगे। तो जैसे हमारी जिम्मेवारी श्रीमत क्या है, अमृत वेले उठकर बाबा की याद में रहना। हमारी मर्यादा में ज्ञान सागर बाबा जो ज्ञान रत्नों की मुरली नित्य सुनाता है उसे सुनना है, मनन करना है, ये हमारी मूल जिम्मेदारी है। अगर इस श्रीमत का पालन किसी भी कारण से नहीं करते तो ये भी अलबेलापन है। इसमें सूक्ष्म अपनी सुस्ती है। हम ऐसा मानती हैं कि बाबा की श्रीमत पर चलने वाले के ऊपर आशीर्वाद है, दुआएं हैं, वरदान है। परंतु अगर हम कदम कदम श्रीमत पर नहीं चलते तो भगवान की दुआएं और वरदानों से मिस हो जाते। ये दादी अपना पर्सनल अनुभव सुना रही है कि मुझे ऐसा लगता है जो मर्यादाओं पर एक्यूरेट चलते हैं, कदम कदम श्रीमत पर चलते हैं, तो उन्हें भगवान की दुआएं, आशीर्वाद, वरदान मिलता है।
दूसरा, श्रीमत की अवज्ञा बहुत बड़ा सूक्ष्म पाप का भागी बनाती है। ये भी बोझ हो जाता, जो बोझ अवस्थाओं को ऊंचा चढ़ने में विघ्न बनता है। बाबा की श्रीमत है, बच्चे मन वचन कर्म से सेवा करो। अगर हम मन वचन कर्म से सेवा नहीं करते तो ये भी एक इनडायरेक्ट सेवा लेते हैं और उसका भी बहुत बोझ चढ़ता है। जैसे कहा जाता है, आए हैं हम पुण्य कमाने, लेकिन पुण्य कमाने के पीछे पुण्य की गवाही हो जाती और फिर उसमें अपनी श्रीमत की धारणा नहीं रहती, तो पुण्य के बदले पाप हो जाता। फिर सूक्ष्म विकर्म विनाश नहीं होते तो माया जीत भी नहीं बन सकते। जैसे बाबा कहते, तुम बच्चे किसी को दुख नहीं दो, लेकिन ये मर्यादाओं का उल्लंघन करना भी सूक्ष्म दुख देना है। इससे भी पुण्य के बदले पाप का बोझ चढ़ता है। इसलिए हमारी कर्मों की गति बड़ी गहन है। जो भी कर्म हम करते हैं, सेवा करते, पालना करते, पालना लेते, हर एक में बहुत बड़ी कर्मों की मिशनरी काम करती है। हमारे संग से दूसरे को भी श्रेष्ठ कर्म करने की प्रेरणा मिले। हमारा ऐसा संग ना हो जो किसी को संग दोष लग जाए और ही वो हमारे से ऊंच दृष्टि लेने के बदले नफरत, ईर्ष्या, द्वेष आदि में आ जाए, उसमें रीस पैदा हो। करनी है रेस, लेकिन हो जाती है रीस, उसी से बोझ चढ़ता है। तो हमारे कर्म, हमारा संग ऐसा हो जो औरों को भी ऊंचा उठाने में निमित्त बने, ना कि आपस में हमारी ईर्ष्या, घृणा या रीस की भावना आ जाए। चलते चलते बहुतों में देह अभिमान बढ़ता जाता है। एक होता है देह अभिमान, दूसरा होता है मैंपन का नशा। देह अभिमान फिर भी मोटा है, लेकिन मैंपन का नशा बहुत सूक्ष्म है। चाहे अपनी बुद्धि का, चाहे अपनी सेवाओं का, चाहे किसी भी प्रकार का अगर नशा चढ़ता है तो वो नशा भी नुकसान करता है। नारायणी नशे के बदले देह अभिमान का नशा चढ़ गया तो बहुत नुकसान होता। कोई को भाषण का भी नशा चढ़ जाता तो वो भी नशा नहीं चढ़ना चाहिए, उससे भी बड़ा नुकसान होता। नशे की निशानी है, सूक्ष्म समझते हैं, वाह रे मैं।
ये जो देह अभिमान का सूक्ष्म नशा चढ़ता है, अलग अलग प्रकार के नशे दादी ने बताए ना, अपनी विशेषता का, अपनी वाणी का या किसी भी प्रकार की कोई खूबी का, तो अंदर सूक्ष्म में समझते हैं, वाह रे मैं, स्वयं को ही राइट समझते, दूसरों को नीचा समझते, वो कभी नम्रचित नहीं रह सकते। जो नम्रचित नहीं बनेगा वह निर्माण का काम भी नहीं कर सकेगा। इसीलिए हम सभी निमित्त हैं, इस शब्द को कभी भूलो मत। हम निमित्त वालों को सदैव कदम कदम पर सावधानी चाहिए। निमित्त है ना, तो निमित्त पर सबकी नजर रहती है, इसीलिए कदम कदम सावधानी चाहिए। उठो, चलो, बैठो, खाओ, पियो, पहनो, सब कर्मों की गति अपनी है। इसीलिए हर कदम में बहुत बहुत ध्यान रखना जरूरी है। बाबा के हम सभी बच्चे दर्शनीय मूरत हैं। इस चेहरे से, सूरत से बाबा की सीरत दिखाने के निमित्त हैं। तो हम दर्शनीय मूर्त की धारणा कितनी श्रेष्ठ होनी चाहिए, कितनी महान होनी चाहिए, ये हर एक खुद देख सोच सकते हैं। इसीलिए जो भी कोई सूक्ष्म वृत्ति है उसको परिवर्तन करो, अंतर्मुखी बनो, बाह्य मुक्ता की वृत्तियों का परिवर्तन करो। बाह्य मुक्ता की वृत्तियों को हमें कछुए की तरह समेटकर अंतर्मुखी बनना है। बाह्य मुक्ता की सभी बातों से मुक्त अंतर्मुखी बनना है। तो Dadi Prakashmani ji ने हमें कर्मों की गुह्य गति को बहुत गहराई से स्पष्ट किया, कैसे ब्राह्मण जीवन में हमें हर कर्म, हर संकल्प, हर बोल, हर कदम में मर्यादा पुरुषोत्तम जीवन जीते, कदम कदम श्रीमत अनुसार चलते, बाबा की दुआओं का, वरदानों का, आशीर्वाद का पात्र बनना है। इस बात पर दादी ने हमारा ध्यान खिंचवाया। तो ज़रूर हम सब इन सभी बातों को जीवन में लाते, अभ्यास करते, इन बातों का प्रैक्टिकल स्वरूप बनते जाएंगे। अच्छा, ओम शांति।